ओम शांति।
मनुष्य जब दुखी होते हैं तो स्वयं को मारने के, माना खत्म करने के अनेक उपाय रचते हैं, जीवघात करने की सोचते हैं, समझते हैं इससे हम दुखों से छूट जाएंगे, परंतु इन जैसा महापाप और कोई नहीं। कोई ये सोचे मैं उस दुख से छूटकर कहीं और चला जाऊंगा, या वो दुख जो आपको परेशान कर रहा है जिसकी वजह से आपने जीवघात करने की सोची है, तो ये संभव नहीं है, क्योंकि वापस से इसी दुखों की दुनिया में ही रहेंगे। खत्म शरीर से हो रहे हैं, आत्मा अपने हिसाब किताब से नहीं, उसके हिसाब किताब उसके साथ ही रहते हैं, क्योंकि ये है ही अपार दुखों की दुनिया। अभी तो समझ भी है, दिख भी रहा है क्या कर सकते हैं, उससे दुख से कैसे छूट सकते हैं, लेकिन ये शरीर खत्म कर देना या स्वयं को मारना बहुत बड़ा महापाप होता है, या इसकी सोचना भी बहुत बड़ा महापाप होता है। कहीं कहते हैं जिस किसी ने ऐसा किया होगा कितना दुखी होगा, दुख कहाँ नहीं है या किसको दुख नहीं है, सबको हर तरह का दुख तो फेस करना ही पड़ता है ना, तभी जाके आगे बढ़ता है। बचपन में अलग तरह का दुख होता है, आगे बढ़ते हैं दूसरी तरह का दुख होता है, बुढ़ापे में जाते जाते कुछ दूसरी तरह का दुख होता है। जब है ही दुखों की दुनिया तो दुख तो वैरायटी होंगे ही, पर अपने को खत्म कर देने से वापिस से दुखों का जो बोझा है वो एक्स्ट्रा और बढ़ जाता है, क्योंकि बहुत बड़ा महापाप है, इसका बोझा भी तो ऊपर आता है। कोई सोचे कि मुझसे कंट्रोल नहीं हो रहा था, मुझसे देखा नहीं जा रहा था, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था, वो तो कोई बात है ना। या कोई क्राइसिस है, या कोई ऐसा देवाला निकल गया है, या अपने ऊपर बर्डन है, तो चलो आज तो फेस कर सकते हो। अगर शरीर छूटा तो भी तो आत्मा को फेस करना ही पड़ेगा। इसीलिए इस Drama में बहुत से ऐसे सीन आते हैं सामने जिससे ये पता चले कि दुख तो वहां पे भी है। अगर शरीर छूटा जो आपने स्वयं छोड़ा है, प्रकृति ने नहीं छोड़ा है, कुदरती नहीं छोड़ा है, आपने अपने साथ अनायास ऐसा कर्म किया है, उसका बोझा तो आएगा ना ऊपर। कर्मों की समझ तो मिल रही है, सबको मिलती है, ये वाले कर्म की समझ तो सबको दी जाती है। माता पिता अपने बच्चों को जरूर देते हैं कि ऐसा कोई भी सरकमस्टांस हो जाए तुम्हें इस तरह का नहीं सोचना है, क्योंकि ऐसा सोचने से तुम कितने बड़े पाप के भागी बन जाओगे ये तुम सोच भी नहीं सकते। और जो ऐसा कर लेते हैं, चाहे कितना भी कोई प्रेशर हो, वो कर लेने के बाद क्या उन्हें शरीर मिलेगा? हम्म।
फिर वो जो भटकन होगी उसमें तो कोई भी साथ नहीं होगा। जो स्थूल शरीर में भी हैं आज साथ देते हैं, बाई चांस चलो सौ में से एक दो भी साथ देते हैं, अगर नहीं भी देते हैं तो भी भगवान की छत्र छाया में तो होते हो, उसमें तो पता नहीं किसके हाथ लग जाए या क्या हो जाए। आत्मा ने शरीर छोड़ा और उसके बाद उसका हिसाब किताब उसे कहाँ लेके जाता है, माना और दुख की अनुभूति। जब तक नया शरीर, अच्छा चलो नया शरीर मिल भी गया थोड़े समय के बाद, अब जहाँ शरीर मिला है वहां वो वाली प्राप्तियां नहीं है जो पहले थी। अब बताओ क्या, तो आत्मा को भुगतना तो पड़ेगा ना दुखों को। तो चाहे वहां से छूटा, वो कोई बात की वजह से बुद्धि कमजोर थी, मन में इतनी शक्ति नहीं थी, परमात्मा के कहे अनुसार नहीं चलते थे, तो फिर इस अनुसार अगर आपने ऐसा कुछ कर भी लिया तो उसका महापाप तो सिर पर आएगा ही। आप उस बोझे को कैसे उतारेंगे? तो विचार तो करना ही चाहिए। इसलिए कईयों को ऐसे विचार आते हैं, छोटी छोटी बातें होती हैं तो कहते हैं हम तो ऐसे कर लेंगे, हम तो ऐसे कर लेंगे, उससे क्या हो जाना है, शरीर तो चलो खत्म कर लेंगे, उसके बाद हिसाब किताब कौन खत्म करेगा? वो तो आत्मा नहीं करने हैं, वो तो भुगत के करने ही पड़ेंगे उसको। अब शरीर में होती है तो अलग तरीके से वो चुक तो कर सकती है, क्या पता Drama का सीन कैसे बदली हो जाता है। मानो कोई दिवाला ही निकल गया, अचानक से ही कोई साथी सहयोगी ऐसा मिल जाता है कि सारी चीजें सेट हो जाती हैं। अब दिवाले के कारण आपने शरीर का त्याग कर दिया, क्या हो गया फिर? अब ऐसे घर में गए जहाँ पे दिवाला पहले ही निकला हुआ था, मान लो ऐसे घर में जन्म हुआ जहाँ ऑलरेडी दिवाला निकला हुआ है, आंख तो खोल दी, अब दिवाले में ही खोली है, दिवाले में ही निकली थी आंख, और आंख खुली भी दिवाले के अंदर। बताओ, कई बार होता है ना कि बहुत अच्छा माल ठाल होता है और संतान आई, अब कहते कि ये इसके कर्मों का है, किसके कर्मों का है, सबके ही कर्मों का होता है। संतान ने जन्म लिया, उसके बाद देखा तो एकदम सब कुछ सब कुछ लुट गए। तो अब वो जो बड़ा होगा वो किस में बड़ा होगा? वो तो क्राइसिस में ही बड़ा होगा। अब जिस क्राइसिस से छूटने के लिए उसने शरीर छोड़ा था, उसी क्राइसिस में उसकी पालना हो रही है। अब बताओ, नहीं समझ आई? तो ये हिसाब किताब का लेखा जोखा आत्मा अपने साथ ही लेके चलती है। इसलिए कर्म ऐसे करें जो श्रेष्ठ घर में या श्रेष्ठ कुल में हमारा जन्म हो, जहाँ पे विचार भी श्रेष्ठ हो, स्वभाव संस्कार भी श्रेष्ठ हो। नहीं, चोर के घर में भी तो संतान होती है।
चलो, तो इसलिए समझाया जाता है कि अगर ये महापाप किया तो बहुत दुख भोगना पड़ेगा और दुखों से छूट नहीं सकते कि कोई ये सोचे मैं शरीर का त्याग कर दूं या मैं शरीर का ऐसा कर दूं तो दुख से छूट जाऊंगा। वो तो टेम्परेरी कुछ समय के लिए आप छोड़ने के बारे में सोचते हैं, लेकिन वो सारा टेम्परेरी है। क्या हुआ, आपको तुरंत थोड़ा शरीर मिल जाएगा, भटकना पड़ेगा। तो इसीलिए Baba समझाते हैं कि और ही वो दुखों में फंस जाते हैं, क्योंकि ये है ही अपार दुखों की दुनिया। सिर्फ दुखों की दुनिया नहीं, अपार, इतने कि आप सोच भी नहीं सकते कितने तरह के दुख होते हैं। तो सार समझ में आया, Brahma baba शिव Baba का रथ है, दोनों का इकट्ठा पाठ चलता है, इसमें जरा भी संशय नहीं आना चाहिए।
ओम शांति।